गुण मॉनिंग फ्रेंड्स मेरा नाम अक्षे है और मैं आप सब लोग का था राइट गाडनिंग यूट्यूब चानल में स्वागत करता हूँ आधाग का यूट्यूर्ट प्लां पहुतू एक प्लावर आता है यसमें पैंटाँ के वैसे काफी सारी वेराइटीज आती है इसमें येलो पिंक आ रडाक पिंक और रेडिश भी आते हैं जो बहुत सुन्दर लगते हैं तो मैं आपको एडवाइस करूँगा जब आप pentas लेने जाएं किसी भी plant nursery से तो आप 2-3 pentas लेके आए और उसको एक साथ लगाएं तो वो बहुत अच्छा लगेगा क्योंकि इसकी जो leaves होती है वो बहुती lush dark green कलर की होती है और इसके जो flowers होते हैं वो star के format में grow करते हैं ये देखिए जैसे star की तरह चोटे-चोटे star आयो हैं ये Egyptian star के नाम से भी जाना जाता है इसको और ये इसी तरीके से bright flower हो करते हैं आते हैं इसमें और उसी के जाब से इसका नाम रखा हुआ है तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ friends ये मैं कितने का plant nursery से लेके आया हूँ मैं यह आप एक दिल्ली में रहता हूँ और local plant nursery से मुझे ये approximately पचास उरुपे का मिला है पचास रुपे का ये मैं पौदा लेके आया हूँ और इसको लाके मैंने ये 8 इंच के गमले में लगा दिया है आपने जब इसको गमले में लगाया हूँ है तो इसकी जो height होती है वो 2-5 foot तक जा सकती है और अगर आपने इसको जमीन पे लगाया हुए तो इसकी हाइट चार से साड़े चार फुट तक जा सकती है क्योंकि ये कि शरब की तरह एक जाड़ी की तरह ग्रो करता है तो सबसे पहले मैं बात करते हैं तो हम फ्रेंट इसकी सनलाइट के बारे में इसकी light requirements कुछ इस तरीके से हैं कि आप इसको direct sunlight में भी रख सकते हैं लेकिन आपने मई जून की direct sunlight में नहीं रखना और afternoon shade से अपने पौदे को बचाना है तो अगर आपके घर में सुबे की 2-3 घंडे की थोड़ी धूप आती है तो आप ऐसे location-based plant को रख सकते हैं इसको बहुत ज़्यादा bright sunlight में नहीं रखना क्योंकि इसकी जो flowering है वो summer season में थोड़ी कम हो जाती है high humidity चाहिए होती है इसको और सर्दियों में तो इसकी जो flowering है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है लेकिन गर्मी होग में भी अगर आपको flowering चाहिए तो आपको इसको ऐसी location पर रखना पड़ेगा जहाँ पर shade ज़्यादा हो और bright sunlight थोड़ी सुबे सुबे की आती हो afternoon light से आपने इसको बचाना है अब बात करता हूँ फ्रेंड्स में इसकी मिट्टी कैसे होनी चाहिए जैसे मैं बाकी पॉदों के बारे में बताता हूँ इसकी मिट्टी भी well trained होनी चाहिए आपका जो potting mix है उसमें एक हिस्सा garden soil, एक हिस्सा vermi compost और एक हिस्सा sand होनी चाहिए अब मैं बात करता हूँ फ्रेंड्स इसकी watering के बारे में इसको जो इसका growth season होता है गर्मियों में भी वैसे इसकी अच्छी growth होती है flowers भी आते हैं लेकिन सर्दियों में इसको frequent watering चाहिए होती है और गर्मियों में क्योंकि दिन बहुत जल्दी सूख जाते हैं बहुत गर्मी होती है और moisture बहुत जल्दी plant जो है वो खो जाता है तो इसको regularly पानी के splashes दीजिए उपर इसके पानी spray करिए आप एक sprayer bottle से इसके उपर spray करिए क्योंकि इसको moisture बहुत ज़्यादा पसंद होता है और इसको कुछ ऐसे plants के साथ रखिए अपने garden में जहां पर जो moisture को छोड़ते हूं क्या कि जो plant moisture छोड़ेंगे और ये plant उनका plant का moisture absorb कर लेगा तो इसके लिए अच्छा रहेगा और अगर ऐसा कुछ location नहीं भी है आपके पास तो आप उपर से पानी spray करिए और इसको regular watering करिए और दो watering के बीच में थोड़ी सी उपर वाली जो मिट्टी है layer की वो सूखने दीजिए सौगी मत बनाइए मिट्टी को दल दली नहीं बनाना आपने well drained रखना है और जो पूरा moisture है वो maintained होना चाहिए तब ही जो आपके flowers है वो अच्छी तरीके से grow करेंगे अब मैं बात करता हूँ friends इसकी fertilization के बारे में वैसे इसको कोई heavy fertilization नहीं चाहिए होती लेकिन अगर आपको बहुत सारे flowers अपने पेंटास पे grow करने हैं तो आप इसको हर 15 दिन में एक organic fertilizer दे सकते हैं गोबर खात दे सकते हैं या वर्मी कमपोस भी दे सकते हैं आप बनाना पील fertilizer भी यूज कर सकते हैं हर 15 दिन में और liquid fertilizer में कोई नहीं दूँगा अगर आपने compost टी बनानी है तो आप compost टी बनाके भी दे सकते हैं लेकिन मैं personally बता हूँ तो मैं हर 15 दिन में इसमें वर्मी कमप की बारे में इसको आप regularly soap solution या नीम का जो oil है वो सप्रे करते रहें क्योंकि pentas में moisture हाई होने की वज़े से कीड़े बहुत जल्दी लगते हैं और उसकी जो leaves है उसको fungal infection बहुत जल्दी effect कर सकता है क्योंकि यह high moisture plant है इसमें जादे जादे लोग पानी सप्रे करेंगे तो इ एक और चीज में आपको बताऊं इसमें जुत्ती भी spent flowers हैं जो full खिलके मुर्जा चुके हैं उनको आप तोड़ दीजिए dead heading कहते है उसको जैसे यहां से मैंने वह full काट दिया था तो अगर आप ऊपर से भी नहीं काटना चाते तो आप यहां से जो है यहां पर कट मार सकते हैं यह देखिए यहां पर इस तहनी से मैंने कट मारा था यहां पर तो यहां से फिर यह साइट से दो ब्रांचीज निकली थी तो अगर यहां पर full आ चुका है तो अब यह जो ब्रांचीज ब्रांच है में यहां से छोड़ी सी काट दूम ताकि new branches को वो मिले growth मिले और वहा advances बढ़ जाते हैं तो यह थी हमारी वीडियो फ्रेंड्स पेंटास की प्लांट केर के बारे में अगर आपका इसके प्लांट के बारे में कोई भी question है तो please comment section में जरूर पूछिए और अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छी लगी तो please like, comment, share जरूर करिए और अगर आ चैनल पर पहली बार आये हैं तो please मेरे चैनल सब्सक्राइब करना ना भूले तब तक के लिए अपना बहुत सारा ध्यान रखिये friends, thank you, goodbye